महेंद्र नामत एकधनिक व्यापारी अपनी पत्नी कल्याणी और एकवर्ष की बेटी सुकुमारी के साथ अकाल ग्रस्त गाउं को छोड़कर कहीं दूर जानी के लिए गाउं छोड़कर निकल जाता है रास्ते में बहुर भीड़बाड है उस भीड में वो अपनी पत्नी और बेटी से बिछड जाता है इधर कल्याणी और सुकुमारी बिछड के अपने पती से बिछड के रास्ते में दरदर की ठोकरे भटकते हुए एक डाकों के गिरों में उनके हाथ लग जाती है दाकों उनको पकड़ कर लेके जाते ही रहते हैं तो उनके जो आपसी बैर रहते हैं दूसरे गिरों के साथ उनकी आपसी लडाई में कल्याणी और उसकी बेटी सुकुमारी ये दोनों उनके हाथ से बज़कर निकल जाती है कल्याणी निकलते हुए जंगल गने जंगलों से होती हुए एक आष्रम में पहुंशती है आष्रम का मुख्या जो रहता है वो सत्यानन्Д रहता है वो एक वैश्णों धर्म का आनियाई है और उसके साथ में रहने वाले भी लोग सभी उसी के जैसे हैं जिनको संतान कहा जाता है तो सत्यानन आश्रम का मुख्या कल्याणी और उसकी बेटी को आश्रम में आश्रय देता है और कल्याणी जब अपनी पूरी आपवित्ती उनको सुनाती है तो वो अपने शिष्य भवानन और उनके साथियों को बोलता है इसके पती को खोज कर लाईए वो ढूंड कर लाईए इधर भवानन और उसके साथ ही महेंद्र की खोज में निकलते हैं और बीच रास्ते में महेंद्र भी ऐसे ही भटकते दर्दर की ठोकरे खाते हुए भटकता रहता है तो सुबेदार के साथियों के साथियों के साथ उनकी मुडवेड हो जाती है भवानन और उसके साथ ही सुबेदार के सैनिकों से सारा सोना पैसा जो भी रहता है वो लूट लेते हैं और महेंद्र को उनके हाथ से छुड़ाते हैं बाद में महेंद्र इन से पूछता है आप लोग कौन हो आप लोग भी कोई डापूल लुटे रहे हो क्या भवानन और उसके साथ कोई भी जवाब नहीं देते हैं वो भी घने जंगलों से होते हुए आश्रम हो जाते रहते हैं तो रास्ता काटने के लिए और उस समय की मनस्तिती बताने के लिए भवानन एक गीत दाता है यह गीत सुनकर महिंद्र भवानन से पूछता है आप यह किस माता का वंदन कर रहे थे कौन है यह माता भवानन इन प्रशनों का उत्तर ना देते हुए अगली पंक्तियां गाता है तब महिंद्रों को समझ में आता है यह माता के बारे में नहीं किसी जन्म भूमी है किसी देश के बारे में यह गीत है इस पर भवानन कहता है हमें तो दूसरी कोई माता पता ही नहीं है हमें तो दूसरी कोई माता ग्यात ही नहीं है जन्नी जन्म भूमिश्चा स्वर्गादपी गरी यसी हमने तो इस जन्म भूमी को ही अपनी जन्नी माना है हमारा कोई बंधु नहीं है हमारा कोई मित्र नहीं है पिता नहीं है, पत्नी नहीं है, घर नहीं है, पुत्र नहीं है, कुछ भी नहीं है, यदि है तो केवल सुजलाम, सुफलाम, मलय यशितलाम, सस्य शामलाम ऐसी जननी है महिंद्र और भवानन्द और उसके साथी आश्रम में पहुँचते हैं वहाँ पर आश्रम में मात्रु भूमी और काली माता की मूर्ति को देखकर महेंद्र उनके चरणों में लीन हो जाता है और संतानों को उनके कार्यों में मदद करने लगता है कार्य होता है आप सभी को पता चल गए होगा पालप्रभू में से कार्य है अंग्रोजों के विरुद्ध स्वतंतरता प्राप्ति का यह कहानी श्री बंकिम चंद्र चटोपाद्य जी के उपन्यास आनन मठ से कुछ अंच लिये है मैं तो इस तरह से यह वंदे मातरम का जैगोष स्वतंतरता की लड़ाई में एक मंत्र बना एक उत्सा वर्दक गीत बना संपूर्ण वंदे मातरम एक स्वयंपूर्ण संकल बना है तो जैसे आप देख रहे हैं वंदे मातरम एक शोद यह एक मराठी पुस्तक है जिसका मिलिन प्रभाकर सदनिस जी लेखक नहीं है इन्होंने बहुत सारे लेखों को एक साथ संकलित करके उसका संपादन किया हुआ है भाषा इस पुस्तक की मराठी है प्रकाशक है वंदे मातरम शतकोतर रौप्पे महोच्व जयनती समारो समीती सन 1999 हिंदी अनुवार मोग तपस्वी प्रकाशन है प्रभात प्रकाशन दिल्दी आगे बढ़ेंगे वंदे मातरम एक शोध नदी सुधुरस्थ जनाम पवित्र विटाळती तीस तीचेच पुत्र नदी सबको सुधुर्थ पवित्र गंदी करते उसे के पुत्र एक नदी का अगली पिड़ी ने किया हुआ अनादर जो नदी हम सभी के लिए पवित्र है उस नदी का अगली पिड़ी ने किया हुआ अनादर विरोध अपमान एक उर्जावान संकलपना का जिस तरह से हास हुआ है इन सब कारणों से जो व्यथा निर्मित हुई है उसका वरणन कवी ने उपरोगत पंती में किया है। ठीक इसी तरह से वंदे मातरम इस संकलपना का इस गीत का भी अनादर विरोध यह सब हुआ है। अनादर से वंदे मातरम को गवरोवानवित किया है। उन सभी बिंदियों पर प्रकाश डाला है। लेखक मिलिन प्रभाकर सबनेज जी की भूमी का है उस्तक के पीछे। कोई भेदबाओं नहीं करती। इसलिए हे मातर भूमी, हे भूमाता, हे प्रिच्वी माता, हे जगदराती। तुम्हें मेरा बंदन। वंदे मातरम का जन्म कलकत्ता शहर के पास एक छोटा सा गाउ है नैहाटी। और नैहाटी के कंटाल पड़ा बस्ती में, शाम के समय एक दूर मंजल इमारत में एक वेक्ति शान्ती पूर्ण कुछ लिखने में मगनित रहते हैं। जब उनका लेखन पूर्ण होता है तब उनके मुख पर विलक्षन तेज उभर कर आता है। जैसे कि इस कविता लेखन से संपूर्ण मानो जाती को एक तेजो वले प्रकाश प्राप्त होने वाला है। उसी समय बंगदर्शन जोकी सापता ही मासिक था उस समय का। उसके संपादक अंदर आते हैं बहुत जल्दी-जल्दी में रहते हैं। बंकिन जी के हाथ में जो कविता देखते हैं। यह इस जगे में बस जाएगी यह कविता। ठीक है। अभी का काम चल सकता। बंकिन जी बहुँत नाराज हो जाते हैं और कहते हैं कि यह कविता अच्छी है, बुरी है, अभी फिट हो रही है नहीं हो रही है यह मुझे पता नहीं लेकिन जब इस कविता का महत्व उसंपूर्ण मानव जाती को पता लगेगा तब आपको पता चलेगा कि मैं क्यों अभी नाराज हो रहा हूं इस चीज के लिए और वहाँ काव्य था वंदे मात्रम एक राष्ट्र मंत्र का जन्म हुआ था सभी देशवासियों को जगाने वाला एक सिद्ध मंत्र था वंदे मात्रम की रचयिता श्री बंकिन चंद्र चटोपाद्ध जी का जन्म 25 जून 1838 में हुआ था 1860 से 1882 तब का काल जो साहित्य के ख्षेत्र में है बंकिन काल के नाम से जाना जाता है 1880 से 1882 आनन्मठ उपन्यास इसी काल में प्रसिद्ध हुआ है बंकिन जी का और बहुत प्रसिद्ध का उपन्यास है इस उपन्यास में बंकिन जी ने वंदे मात्रम का उप्योग बहुत ही सुन्दर धन से किया है अगर देखा जाए उपन्यास अगर पढ़ते हैं आननमठ और उसमें अगर वंदे मातरम को आप हटा दे तो आननमठ अधूरा है और वंदे मातरम में से आननमठ हिकाल दीजे तो वंदे मातरम भी जो हमको ग्यात है ऐसा नहीं लगेगा लेखक ने वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चटोपाध्य जी का चरित्र एवं साहित्त का बहुत ही विस्तृत वर्णन किया है बंकिम चंद्र जी ने अपने लेखन वारा सतंत्रता की आशा को पल्लवित करने का काम बहुत सुन्दर धंसे किया हुआ है बंकिम चंद्र जी के कारे को भारतवासियों के समक्ष कस्तुत किया है श्री अर्विन जी ने बंकिम चंद्र जी को राष्ट निर्माता कहा है बंकिम जी ने समय से बहुत आगे चलकर राष्ट निर्मिती का चिंतन किया हुआ है उन्होंने धार्मिक संकलपना को देश भक्ति की माला में पिरोकर एक महान मंत्र दिया इस मंत्र के दारा देश के लिए प्रांट प्यागने का धहरे हमारे क्रांति कारोपुमी जागू थी आगे इस बुक में अगला उन्होंने जो चार्टो लिया हुआ है वैदिक वांगमे एवं बंदे मात्रम बंकिम चंद्र जी जासा की आप सभी को पता है वो बहुत बड़े वेद के भी अभ्यासक थे उन्होंने जण्म भूमी को माता के रुप में देखा उसकी संकल्पना हमारे प्राचीन वेदो में लिखी थे वंदे मात्रम ये शब्द प्राचीन वेदो से लिखित विश्वात्म संस्कृति का प्रतीक है जिस भूमी पर या धर्थी पर हमने जन्म लिया है, वह जन्म भूमी हमें माता समान है केवल भारती ये सांस्कृती में ही वसुद है वह पुटुमबकम की संकल पना है परन्तु यह मातरुगुमी केवल जन्म देने वाले माता तक ही मर्यादित है क्या? तो नहीं, साक्षात ब्रह्म देव नी आदिशक्ती की सहायता से ही सुरुष्टी की रचना की है और यही आदिशक्ती जगन माते के रूप में पूजनी है अथर्ववेत का आधार लेकर बंकिन जी ने जननी वा जन्म भूमी के मध्य समानता सामर्थ को बताया है भारत के प्राचिन इतिहास का अविशकार वन्दे मातरम गीत के द्वारा ही हुआ है मात्रु भूमी, जन्म भूमी के पूजन को अनन्य साधार और महत्व देने वाली संस्कृती और परंपरा केवल हमारी ही है इस तरह से बंकिन जी ने प्राचिन वेदों के अभ्यास से और वन्दे मातरम के रचना से इतना अच्छा वो संबन्द स्थापित किया है कि वन्दे मातरम के पूरे गीत में हमें पूरी भारत की संस्कृती का अभ्यास हो जाता है वंदे मातरम निर्मिती पूर्व पार्ष्ट्व भूमी जो है और एक है वंदे मातरम इस मंत्र का आधार प्रसिद्ध चित्रकारपंडित श्रीपात सातवलेकर जी ने भी किया हुआ है मतलब उसका अभ्यास किया है वो भी अच्छे प्राचिन वेदों के अभ्यासक थे उन्होंने 1917 में ये चित्र निर्मित किया है देखें आप वो माता पुत्र को लेकर बैठी और जो नीचे जो कमंडलों रखा हुआ है वो तब का सिलोन आज का श्रीलंका है तो ये इतना अच्छा सभी चित्रकारों ने भी उस उस कालखंड का वरणा अपने चित्रों से अगर लिखना नहीं है तो भी चित्रों से उन्होंने बहुत अच्छे से स्पष्ट किया है ये सब वंदे मात्रम निर्मिति पूर्व पाश्व भूमी वंदे मात्रम का यहां मंत्र सारे विश्व को देने वाले श्री बंकिम चंद्र चटोपार्द्याय जी एक रिशितुल्य व्यक्ति थे उनका यहां कारे सारे विश्व के समा जैसा कि मैंने बताया लाने वाले व्यक्ति थे श्री अरविंद जी वंदे मातरम लेखन की प्रेरणा कवी को कैसे प्राप्त हुई उसका पूरा वर्णन कवी ने यानि कि बंकिन जी ने आमार दुर्गोच सव एक उनका लेख है उसमें विस्तार से लिखा है यह लेख कार्तिक इस विशन 1875 में स्वयम बंकिन जी ने लिखा हुआ है वंदे मातरम के पूरूर बंकिन जी का सारा और पूरा चिंतन आमार दुर्गोच सव में प्रकट हुआ है प्रदिर्ग चिंतन के बार मातरु भूमी का एक स्वरुप उनके मन में साकार हुआ उन्हें मातरु भूमी का दर्शन हुआ और जब दर्शन हुआ तब एक ही में वंदे मात्रम का निर्माड हुआ दिनाग सार अक्टोबर 1875 शक्के 1797 अश्विन शुक्ल अश्टमी इस दिन श्री बंकिम जी को मात्रु भूमी के दर्शन हुए मात्रु भूमी का दर्शन सातार हुआ उनके मन में और ठीक एक महिने बाद दिनाग सार नवंबर 1875 शक्के 1797 कार्तिक शुद्ध नवमी के दिन वंदे मात्रम का यह मन्त्र उनकी लेखनी से सारे विश्व को प्रकट हुआ और इस नवमी को अक्षय नवमी भी कहा जाता हुआ वंदे मात्रम निर्मिती के पश्चात का प्रवास 1875 में कार्तिक महिने में बंकिम जी को इस गीत के लेखन की प्रेरणा प्राप्त हुआ और उनकी लेखनी से यह गीत प्रस्तुष हुआ और फिर तब के कालखंड में इस गीत की चर्चा पूरे बंगाल में होने लगी सभी जो बड़े साहित कार कवी थे सभी ने ये वंदे मात्रम की स्वरली की तयार की और अठासससट्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत् हमारे लेक में, हमारे साहित्य में वंदे मात्रम का होना बहुत जरूरी है, बहुत आवश्यक है 1885 में जैसे आप सभी को पता है राश्ट्रिया सभा की स्थापना हुई और उसके ठीक 10 वर्ष पश्चा, जब 1896 में राश्ट्रिया सभा का पहला आधिवेशन वेउंकेश बैनर जी इनकी अध्यक्षता में संपन्नों हुआ ये बड़े दुख्य साथ कहना पड़ता है कि वंदे मात्रम का उस दिन उस सभा में संपूर्ण गायन हुआ वंदे मात्रम का लेकिन वो बंकिम जी के निधन के दो वर्ष पश्चात हुआ लोगों तक पहुचने के लिए 20 साल लगे वंदे मात्रम को लोगों तक पहुचने के लिए 20 साल लगे और बंकिम जी का निधन 8 अपरल 1894 में हुआ और जाहिर जो गायन हुआ, सबके सामने जो गायन हुआ, वन्दे मातरम का रजिंद्रणार टाइबुर जी ने किया, वो 1896 में हुआ 1901 में फिर से राश्ट्रिय सभा हुई जहां दक्षणा रज्यन सेन के स्वरों में सम्पूर्ण वन्दे मातरम का गायन हुआ वन्दे मातरम पूरी जनता के सामने या पूरे भारतवासियों के सामने पहुचा बंगाल विभाजन के समय बंगाल विभाजन की गोषणा हुई और इस विभाजन का निशेद करने के लिए सभी भारतवासियों ने वंदे मातरम के जैगोष के साथ बंगाल विभाजन का निशेद किया सभी उसके बाद के सभी आंदोला उठाओ, सभी घटनाएं वंदे मातरम के साक्षी से ही हुने लगे वंदे मातरम का यह मंत्र निंदोस्तान में बंगाल विभाजन के कारण ही पहुँचाँ साथ अगस्ट 1905 में कलकत्य के कॉलेज चौक में जिसे बिडन स्क्वेर भी कहा जाता है महां पे सर्वप्रत्थम सभी विद्यार्थियों ने, सब कॉलेज के विद्यार्थियों ने मिलकर एक जमाओ और यह बंगाल विभाजन का निशेज जो उनको प्रकट करना था उसके लिए वो बिडन स्क्वेर में जमा हुए थे महां उन्होंने वंदे मात्रम की घोशना की वंदे मात्रम का यह मंत्र स्वतंत्रता की लडाई में युद्ध मंत्र के रुप में प्रकट होने की इस घटना को अर्बिन जी ने कलम बद्ध किया हुआ है उसके बाद 1906 के कलकत्ता अधिवेशन के लिए भगेनी नेवीदिता ने भश तयार किया था उस पर वजराकृती पर वंदे मात्रम शब्द रेखांकित किये गया था बंगला भाशा में लिखा हुआ था वंदे मात्रम और वो उन्होंने खुद अपने हाथों से एमरोइडरी करके लिखा हुआ है रेशन के एमरोइडरी होती है वो किया हुआ है उन्नी सो साथ के अंतराश्रे अधिवेशन में जो कि स्टूटगार्ड जर्मनी के स्टूटगार्ड में हुआ था मदाम कामा ने जो दभज तर आया था उस दभज पर भी वंदे मात्रम शब्द लिखे हुए थे तो इस तरह वंदे मात्रम जो है वो राश्रे अस्तर से उठकर अंतराश्रे स्तर तक पहुच गया था राश्रे स्वें सेवत संग के संस्था पत डॉक्रर्ड हेडगेवार के साथ का वंदे मात्रम वाला फसंग भी बहुत संस्मरनी हैं जो कि मैं चाहूंगी कि आप लोग सब पढ़ें हो वंदे मातरम का यह मंत्र देश विदेश सभी जब पहुँच चुका था अंध्रेज भैबीत हो चुके थे सभी क्रांतिकारों को के मुख से केवल वंदे मातरम का घोश होने लगा था वंदे मातरम इन शब्दों में राष्ट्र भावना को प्रजवलिक करने का सामर्थ है इसलिए अंध्रेजों का भैबीत होना तक स्वाभारिक था अभी तक हम लोग वंदे मातरम को सकारात्मक रूप से ही ले रहे हैं अज़ा ही लोगी विरोध में ज़्यादा बोलूँगे नि आप लोगों को सबको पता है लेकिन इस पुस्तक में लेखक ने विरोध का भी वरण किया है तो थोड़ा सा उसका बताना चाहूंगी वंदे मातरम का विरोध हमारी भारती संस्कृती सबको अपने में समाने वाली है सर्वेशाम विरोधेन ब्रह्म करन समारभी वंदे मातरम की रचना में भारती संस्कृती एवं संस्कृत साहित्य का अत्यन्त प्रभाव है इतनी थोड़ी सी पंती में संपूरण राश्टा का वर्णं किया गया, इसकी हर पंती आश्य से भरपूर है सिकंदर से लेकर अंग्रेजों तक सभी ने इस भूमी पर आखरमर्ण किया है कभी सत्ता की लालसा से, कभी سंपत्ती की लालसा से पर अंतुव उन सभी को हमारी परंपराओं को और संस्कुरुति को नश्ट करते नहीं बना है यही कारण रहा है वंदे मात्रम के विरोध का वंदे मात्रम का यह गित मात्रुपूजा का प्रतीख है जिनने यह समझ नहीं आया वो विरोध करने के लिए ततपर हुए इस गीत का विरोध केवल वेश और वैल के कारण हुआ 1906 में जो बंगाल विभाजन के समय अंग्रेजों ने फूट डालो और राजकरों की निती अपना ही थी वहाँ पर वंदे मातरम की बली चड़ाई गई है 1923 में काकिनाडा के राश्ट्री अधिवेशन में मुस्लिमों ने प्रथमत वंदे मातरम का विरोध किया अध्यक्षते मौलाना अमजड अली जिनोंने पंडित विष्णू दिगंबर पलुसकर को वंदे मातरम गाने से रोका परन्तु पंडित जी ने कहा गाऊंगा तो संपूर्ण गाऊंगा और लोगों ने भी उनका साथ दिया उनको गाने के लिए कहा तो यहीं से जातियता के चक्र में उल्विया कर रख दिया गया हमारे वंदे मातरम को वंदे मातरम को हिंदू का गीत कहकर विरोधों को ने बहुत बड़ा अपमान किया है यह गीत केवल मातरु भूमी की समरपित भावना से लिखा गया है इस गीत में कहीं भी हिंदू मुसलिम को उद्देशित एक भी पंती नहीं है अगर मुस्लिमों को इस गीत में कुछ गलत दुरिश्टिपत हुआ तो यह वह था भाषा भाषा थी संस्कृत और बंगाली परन्तु यदि आप हिंदू राष्ट्र में रहते हैं तो वहां की भाषा संस्कृती से आपको आउगत होना ही होगा राष्ट्रिय एक्ता की नीव है भाषा की एक्ता मौलाना रेजा मुल करीम जी ने कहा है कुछ लोग अपने व्यरतिक स्वार्थ के लिए दैनन दिन जीवन कलुशिक करते हैं बंदे मातरम इस गीत में कहीं भी मुर्टी पुजा को प्रदर्शिक नहीं किया गया यह गीत अत्यंत सुंदर निर्दोश गीत है इस गीत में जैसा पहले ही बताया गया है इस गीत को देखने का दृष्टी कौन उदार दृष्टी चिंतन शीलता सकार आत्मक्ता इन सभी के आउशकता है बंदे मातरम के प्रारंबिक काल में बैरिस्टर जिना भी यह गीत गाते थे और जो भी इस गीत का मुस्लिम कोई अगर खड़ा नहीं होता था वंदे मातरम स्थिती में अगर वो खड़ा नहीं है तो बैरिस्टर जिन्ना उनको डाटते थे फिर वो मुस्लिम लीट की स्थापना हुए और उसके बाद सब कुछ बिगड़ता ही चला गया तो सभी ने विरोध किया राजनीतिक विरोध कर रहे थे सब राजनीतिक नेताएं अपनी दाल पका रहे थे तो जिनोंने विरोध किया उनने प्रमूपता बैरिस्टर जिना, महात्मा, गांडी, नेरू, राजेंदर प्रसाथ इत्यादी सभी नेताओं कर इसमें समावेश है वंदे मात्रम और संगीत भारतिय शास्त्रिय संगीत विश्व में सबसे उत्कृष्ट संगीत के रूप में जाना जाता है वंदे मात्रम को गाने के लिए अनेक बड़े-बड़े संगीत कारों ने इसे संगीत बद्ध किया इसकी स्वरलीपी तयार की सर्वपरथम यदूनाथ भट्टाचारीय ने वंदे मात्रम की स्वरलीपी तयार की उस काल में जगदिशनाथ राय हीमचनद्र बैनर जी, तारफ्रसाच, चेटोपाध्या इत्या दिन तक्कालीं गायकों ने यदुनाथ भट्याचारे जी की स्वरलीपी पर वन्दे मात्रम का गायन किया आनलमट उपन्यास के प्रकाशित होने से पूर्व एक स्वरलीपी श्रिप छेत्रनाथ मुखर जी ने तयार की कि 28 डिसेंबर 1896 कलकत्ता के बिडन स्क्वेर में रविन्दरानाथ जी के पहडी स्वर में वन्दे मात्रम का जाहिर गायन हुआ जो कि सभी भारतवासियों के लिए एक रोमांचक छंड था 1901 में दक्षणा रिण्यन सेन ने वन्दे मात्रम का गायन किया 1905 में सरला देवी चौदुरानी ने विरोध होने के पश्चाद भी संपूर्ण वन्दे मात्रम का गायन किया तब ऐसा था राश्रिय सभा में अनेक दिगज कलाकारों को गाय के क्छेत्र के कलाकारों को आमंतृत करते थे और वन्दे मातरम का गायान किया जाता है पंडित विष्णु दिगंबर पलुसकर जी को भी आमंत्रित किया गया था उन्होंने काफी रागमेर रचित वन्दे मातरम की रचना लिखी और जब गाया तो यहां रचना बहुत ही कम समय में बहुत प्रसिद्ध हो गया इक लिए 1923 में जैसा मैंने पहले बताया है थोड़ा विस्तार से बताऊंगी 1923 में काकिनाडा के अधिवेशन में पंडित जी को आमंत्रित किया गया था और जब पंडित जी मंच पर आये संकुर्णा वंदे मातरम के गायान के लिए तो अध्यक्षी जी ने रोग दिया आप नहीं गा सकते इसका विरोध किया तो पंडित जी ने इतना अच्छा उत्तर दिया है उसके उपर यह एक राष्ट्रिय सभा का मंच है आपके धरम का प्राथना स्थल नहीं और अगर आपका इस गीत के लिए विरोध है तो आप उपस्ति थे उन्होंने भी संपूर्ण वंदे मातरम का पंडित जी के साथ में गायान किया तो उनका इतना बड़ा कदम उठाकर विरोध करके और अपना संपूर्ण वंदे मातरम का गायान किया ही तो उनका यह धारे केवल अथूलनिय था उनके शिश्य पंडित उंकारनाथ ठाकूर एवन पंडित विनायक गुआ पटवरधन इन गायाकों ने भी काफी राग में रचाइत वंदे मातरम गीत का गाया अधिवेशनों एवन सभाओं में किया हुआ है पंडित उंकारनाथ ठाकूर थी वो इस तरह आगरे थे कि अगर उनको किसी सभाया कहीं का आम मंतरन आता था तो आयो जोकों से पहले पूछते थे मुझे पूरा वंदे मातरम गाने मिलेगा मैं कोई काच्छाट नहीं करूँगा उसमें और जितना टाइम मुझे चाहिए जितना भी बड़ा है वंदे मातरम वो मैं पूरा गाऊंगा अगर आप लोगों को यह मान्य है तो ही मैं सभा में आऊंगा अन्यथा नहीं तो लोग तयार होते थे बुलाते थे उनके और पंद्रा आग सतन्रता दिवस की सुब साड़ी छे वजे आकाश्वाणी पर से पंडित ओंकार ना ठाकुर जिए करदा दोग सतन्रता दिए कर दी haha मा तर लो न वा दिय झाल ये माँ, माँ बहुतानी शजला सुभर्ला माल्याद यादा शीवन्दार इस तरह से 1935 से 1952 के इस काल में अनेक दिद्य संगितकारों ने वंदे मातरम को संगीत बद्द किया है अनेक महान गायकों ने वंदे मातरम का गायन किया उन्होंने सिर्फ गायन ही नहीं किया तो वंदे मातरम को राष्ट्रिय गीत का सम्मान मिलना चाहिए इसके लिए प्रयत्न भी किये इसमें मास्टर कृष्णर राव और वीदे अंभाईकर बहुत महत्वपूर्ण है बंदे मात्रम का केवल गायन करने वालों में पंडित विश्नुपंत पागनिस, केशव राव भोल इसे भारत के अनिक जेष्ठ वा श्रेष्ठ गायक वा संगितकार है तो इन में से भी पंडित विश्नुपंत पागनिस जी का जो उन्दे मात्रम था राग सारंग में उनोंने गाया था वो काफी प्रसिद्ध हुआ और बहुत ही कम समय में वो लोगों के प्रसिद्ध हुआ यह विश्चार में उन्देर बात्रम था्रम्ट प्रसिद्ध हुआ जीकार्म्ट प्रसिद्ध हुआ झाल नश्रीदेर नश्रीं अजय वा श्रीद कि तो मिमां वक्त्त्ति तो इस तरह से आज जो वन्ने मातरम प्रचलित है उसके जो दो पाराग्राफ हम लोग जो गाते हैं स्कूल में जो है वो राख देश पर आधरित है और आनलमठ में जो हमने सुना वो भैरवी और मालकम्स राख का मिश्रान वन्ने मातरम को राष्ट्रिय गीत का सम्मान मिले इसके लिए वीदे अंभाईकर, मास्टर कृष्णर राव इवं दिलित कुमार रॉय इन लोगों में बहुत महत्वपुरुण प्रयतन किये वन्ने मातरम के लिए राष्ट्रिय स्तर पर वीदे अंभाईकर जी ने अथक परिश्रम लिये थे इसलिए उन्हें राष्ट्रिय गायक भी कहा जाता है स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात वन्ने मातरम को राष्ट्रगीत का स्थान मिले इसके लिए 1949 में काका साहिब गारगर जी ने समीती के समक्ष श्री अंभाईकर जी को संपूर्ण वन्ने मातरम गाने के लिए आमंत्रित किया था श्री बाबा साहिब अंबढकर जी ने उनका गायान सुनकर कहा था कि इनके स्वर में स्वरबद्ध वंदे मातरम की धनी मुद्रिका निकलनी चाहिए और I will be the first man to purchase your record किन्तु आचारे कृपला नी जी जैसे व्यक्ति ने कहा कि दोनों में से कौन सा राष्ट्रगीत होगा यह तो केवल नहरू जी ही तै करेंगी और पंडित नहरू जी के आगरे से वंदे मातरम को राष्ट्रगीत का स्थान प्राप्त नहीं हुआ सभी संगितकारों की मेहनत पर पानी फिर गया मास्टर कृष्णराओ जी ने भी वंदे मातरम को राष्ट्रगीत का स्थान मिले इसके लिए बहुत प्रयतन किये उन्होंने अनिक अलग-अलग वाद्यों पर वंदे मातरम की रचना को संगीत बद्ध किया उसकी ध्वनी मुद्रिकाएं तयार करके पंडित नहरू को सुनाई अनेक पत्रकार परिशद में मास्टर जी ने वंदे मातरम के प्रत्यक्षक भी दिये परन्तु जनगन मनको ही राष्ट्रगीत का स्थान मिले इसके लिए पंडित जी बहुत आग रही थे और जनगन मनको ही राष्ट्रगीत का स्थान मिला एवं वंदे मातरम को राष्ट्रगीत समान स्थान मिला मास्टर कृष्णर ओ थोड़े निराश हुए परन्तु यहां उन्なら एक समादान यह भी था कि वंदे मातरम को पूर्ण तह नकार नहीं मिला है राश्ट्रिय गीत समान का दर्जा मिला हुआ है केवल संगीत पर आक्षे पिलेकर किसी गीत को उसका उचित स्थान न देने की यह संपूर्ण जगत में पहली घटना थी हमारे देश के राश्ट्रिय गीत के लिए विदेशी या पाश्ट्रिय गीत का आग्रह क्यों? हमारे राश्ट्रिय गीत से हमारी संस्कृति के दर्शन होने चाहिए इन सब बिंदुओं को देखते हुए वन्यमात्रम में कोई कमी नहीं थी परन्तु फिर भी सरकारी आग्रह के कारण वन्यमात्रम को राश्ट्रगीत का स्थान न मिलना हमारे लिए दुरुभाग्य पूर्ण बात रही है यह सबी बड़े दिग्गत संगितकारों का अपमान है और उससे भी बड़ा अपमान वन्यमात्रम का जैगोश करते हुए मृत्यू को अपने गले लगाने वाले क्रांतिकारों का और निशब्द रूप से अपनी चाती पर गोलिया खाने वाले देशभक्तों का है आज यूकों में वन्यमात्रम और जैनगरम मन दोनों से ही देशभक्तिक का भाव जागरुत होता है इसलिए ये राष्ट्रगीत या वो राष्ट्रगीत कौन सा श्रेष्ठ है इसलिए हमें इस विवाद में जाना नहीं चाहिए या अनावशक एवं निरर्थ है दोनों का अपना अपना महत्व है स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात अनिक बड़े संगितकारों ने वन्यमात्रम को संगित बद्ध किया है गाया है स्वतंत्रता के सुवर्ण महोत्सो कारेक्रम में पंडित भीमसें जोशी जी ने संपूर्ण वन्यमात्रम का गायन किया है और स आज के युग के युवा संगितकारों ने भी वन्दे मातरम को नई दृष्टे से प्रस्तुत किया है यह हमारे लिए एक आशादाय घटना है। वन्दे मातरम एवं महापुरुष वन्दे मातरम वीर सावरकरजी की दृष्टी से सावरकर जी की कृति जयोस्तुते यह वन्यमातरम के साथ बहुत साधर में रखती है जयोस्तुते के द्वारा सावरकर जी ने मातर भुमी की भक्ति का सिद्ध मंत्र ही पुरे विश्व को दिया है वन्यमातरम एवल रांकृष्ण परम्हौंट 1884 में जब बंकिम जी रामकृष्ण जी की भेट हुई तब रामकृष्ण जी ने बंकिम जी से प्रशन किया आपको बंकिम किसने बनाया यहां एक बात बताना चाहूंगी बंकिम इस शब्द का अर्थ बंगला भाषा में टेड़ा होता है तब बंकिम जी ने हसकर उत्तर दिया था ब्रेट्रिशर्स के जूतों की ठोकरों ने इस तरह हसी चेश्ठा में भी बंकिम जी के मन में अंग्रेजों के प्रती जो द्वेश था वह प्रकट होता था वन्ने मातरम एवं गोलवलकर गुरुजी श्री गोलवलकर गुरुजी ने बंगलोर की जनसभा में अपने भाषण में कहा था स्वतंत्रता प्राप्ती के लिए सर्वस्वत त्याग करने की प्रेणा जिस गीत द्वारा प्राप्त हुई वह गीत हैं वन्ने मातरम I I bow to thee rich with thy hurrying streams bright with thy orchard gleams cool with thy winds of delight dark fields waving mother of white Ñ mother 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 my mother my mother mom my मारोरी जंगल मंगल देश मने यारु भी लगे देशू अरे खवला दंगला धोरियारे आची निर्माल रे खवला दंगला धोरियारे आची निर्माल रे जम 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 के चांद नीरे ओ जम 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 के चांद नीरे जू जांदीरों खेत्व मने जम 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 के कारोरी नहीं जम जम संगल मने मने कारोओ जम सक्ष्वाओ जम केंजरों निम संगला दंगलोम धूत जम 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 एपिएन, नहार कोव्त हो जम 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 मूला दंगल व Хот Tim Glory of midnight dreams Over thy branches and lordly streams Glad in thy blossoming trees Mother, giver of ease Laughing low and sweet Mother, I kiss thy feet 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 करी अम्बेली यानी, बोली पाकी, करी अम्बेली यानी, बोली पाकी, मिस्री री नडी योजी मानी Mother, I bow to Thee, rich with Thy hurrying streams, bright with Thy orchard greens, cool with Thy winds of delight, dark fields waving, Mother of Might, Mother free. Glory of midnight dreams, over Thy branches and lordly streams, glad in Thy blossoming trees, Mother, giver of ease, laughing low and sweet, Mother, I kiss Thy feet, speaker sweet and low, Mother, to Thee, I bow. Mother, I bow to Thee, rich with Thy path, Mother, I bow to Thee, rich with Thy proud, to the others, Mother, I bow to Thee, rich with Thy side. Mother, I bow to the king, बता है मैनvy टिरह लाजै मैन्टन मै Sectule इस आप लोगने इस आरओं क First मैंठाव! मैन OF Przyम वे लिए किस्रίν देस फिए Mother of Mind एसो में किया हुआ है इसलिए यह लेख भी महत्वपूर्ण है बारहस पत्य शास्त्र में भारत का वरणन आता है हिमालयाउं समारभ्य यावत इंदू सरोवरम तन देव निर्मितन देशाउं हिंदू स्थानम प्रचक्षते इस वरणन के अनुसार यथार्थ में देव भू पुनह एक बार परमवयभू के शिखर पर पहुचाने के लिए कटिबद्ध हो जाए इसके लिए नितांत आवश्यक है कि हमारी सनातन भारत माता की प्रतिष्ठा एवं गवरों के लिए तथा उसके सभी शत्रों का नाश करने के लिए समरपन भाव से उसी की शरण में रह जिस प्रकार मंदिर में जाने से पहले हम हमारे जूते चपल बहार ही रखते हैं मंदिर में विनमरता एवं पूर्ण भक्ति भाव से जाया जाता है उसी तरह हम विवादों से उपर उठकर भारत माता का वंदन करें और उससे प्रेरणा लें इसी तरह हमें अनन्य विवादों से उपर उठना चाहिए जैसे की राष्ट्रगीत या राष्ट्रगान हिंदू मुस्लिम राजनेताओं का विरोधी बयान वामपन्थी एवं स्वयंगोशित पुरोगामी लोगों के विचारों से हम दूर ही रहे तो अधिक लाबदाई होगा इसलिए समर्पन एवं शरण भाव से माता का वंदन करें सभी मापुरुशों ने इसी सरातन सत्य को अपने अपने शब्दों में बार बार दोहराया है धन्यवाद कर दोहराया है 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 कर दो कर दो कर दो कर दो